हेलो एवरीवन, बच्चों आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे क्लास फिफ्थ के paryavaran adhyayan की किताब AasPass का पाठ 17 फाँद ली दीवार। बच्चों आपने पाठ पढ़ा ही होगा, आज हम इस पाठ के question answer करेंगे। तो बच्चों वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो बच्चों शुरू करते हैं। क्वेश्चन 1 है, क्या तुम्हारे इलाके या स्कूल में लड़के और लड़कियां अलग-अलग तरह के खेल खेलते हैं? अगर हाँ तो लड़के क्या खेल खेलते हैं और लड़कियां क्या खेलती हैं? तो बच्चों आंसर है इसका हाँ, हमारे स्कूल में लड़के और लड़कियां कुछ अलग-अलग खेल खेलते हैं। जैसे कि लड़के अधिकतर क्रिकेट, हॉकी, कबड्डी आदि खेलते हैं, जबकि लड़कियां खो-खो, बैडमिंटन, रस्सी कूद तथा बास्केटबॉल आदि खेल खेलती हैं। अगला क्वेश्चन है, तुम क्या सोचते हो कि लड़के लड़कियों के खेल और खेलने के तरीकों में कोई अंतर होता है? तो हाँ बच्चों, लड़के और लड़कियों के खेल और खेलने के तरीकों में कुछ अंतर जरूर होता है। लड़के लड़कियों के मुकाबले अधिक परिश्रम कर सकते हैं, इसीलिए वे शारीरिक परिश्रम वाले खेल खेलना पसंद करते हैं। अगला क्वेश्चन है, तुम्हें क्या लगता है लड़के लड़कियों के खेलों में अंतर करना चाहिए या नहीं? तो बच्चों नहीं, लड़के लड़कियों के खेलों में अंतर नहीं करना चाहिए। लड़कियां भी लड़कों के ही तरह कठिन परिश्रम करने वाला खेल खेल सकती हैं। अब वे किसी भी मामले में लड़कों से कम नहीं हैं। अगला क्वेश्चन है, टीम के लिए खेलना या अपने लिए खेलने में क्या अंतर है? तुम्हें क्या अच्छा लगता है और क्यों? तो इसका आंसर ये है, टीम के लिए खेलने में और अपने लिए खेलने में बहुत अंतर है। जब हम अपने लिए खेलते हैं तो हम अपने लिए ही सोचते हैं, किंतु जब हम टीम के लिए खेलते हैं तो हम टीम से तालमेल बनाकर खेलते हैं। हम एक दूसरे की गलतियों को संभालते हैं जिससे हमारी टीम ताकतवर बनी रहे। इसलिए मुझे टीम में रहकर टीम के लिए खेलना अच्छा लगता है। अगला क्वेश्चन है, क्या तुमने भारत और दूसरे देशों के बीच कोई मैच देखे हैं? कौन से? तो हाँ, मैंने हॉकी, क्रिकेट, फुटबॉल और बैडमिंटन के मैच देखे हैं। अगला क्वेश्चन है, लड़कियों को पढ़ाई, खेल या उनके मनपसंद के कामों से रोका जाए तो क्या होगा? तो इसका आंसर है, लड़कियों को पढ़ाई, खेल या उनके मनपसंद के कार्यों से रोका जाए तो उनका मानसिक और शारीरिक विकास नहीं हो पाएगा, उनकी प्रतिभा दबी रह जाएगी। देश की तरक्की के लिए लड़कियों को आगे आना बहुत ज़रूरी है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेल के क्षेत्र तुमने किन किन महिला खिलाड़ियों के बारे में सुना है? कौन कौन और किस किस खेल में है? इसका आंसर है, खेल के क्षेत्र में निम्न महिला खिलाड़ियों के बारे में सुना है, जैसे कि सानिया मिर्जा जो कि टेनिस खिलाड़ी हैं, पीटी उषा जो कि एथलेटिक्स खिलाड़ी हैं, अंजू बॉबी जॉर्ज लंबी कूद के लिए फेमस हैं, अपर्णा पोपट बैडमिंटन में, सानिया नेहवाल बैडमिंटन में।
अगला क्वेश्चन है, तुमने खेल के अलावा और किस क्षेत्र में पहचान बनाने वाली महिलाओं के बारे में सुना है? तो बच्चों, खेल के अलावा भी हर पेशे में महिलाएं आगे हैं, जैसे कि इंदिरा गांधी भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री, किरण बेदी पुलिस विभाग में थी, प्रतिभा पाटिल भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति, बछेंद्री पाल भारत की प्रथम महिला जो कि एवरेस्ट पर चढ़ी। अगला क्वेश्चन है, अखबार की रिपोर्ट में लिखा था अफसाना दीवार फांद चुकी है, लिंग भेद की दीवार भी जो इसकी मां ने खड़ी की है। सोचकर अपने शब्दों में लिखो कि वह कौन सी दीवार थी, लिंग भेद का क्या मतलब होगा। आंसर है, लिंग भेद की दीवार का अर्थ है लड़का और लड़की में भेदभाव। अफसाना एक लड़की है, उसकी माँ उसे खेलने से मना करती थी। उसकी माँ का मानना था कि खेल खेलना सिर्फ लड़कों का काम है, लेकिन अफसाना ने अपनी माँ को राजी कर लिया और वह आज बास्केटबॉल स्कूल टीम में है। उसने लड़के लड़की के भेदभाव को खत्म कर दिया और दिखा दिया कि लड़कियां भी लड़कों से आगे निकल सकती हैं। इस प्रकार उसने लिंग भेद की दीवार फांद ली। क्वेश्चन है, क्या तुम सोचते हो लड़के लड़कियों के खेलों में अंतर करना चाहिए या नहीं, लिखो। तो आंसर है, लड़के लड़कियों के खेलों में अंतर नहीं करना चाहिए, क्योंकि आजकल लड़कियां हर क्षेत्र में लड़कों से आगे निकल रही हैं। वह अच्छी शिक्षा पाकर आज जगह-जगह नौकरी कर रही हैं, वह हर क्षेत्र में सफल हो रही हैं, देश का नाम रोशन कर रही हैं। अगला क्वेश्चन है, अगर तुम अपनी टीम के लीडर बनोगे तो अपनी टीम को तुम कैसे तैयार करोगे? आंसर है, मैं अपनी टीम को सच्चाई और ईमानदारी के साथ खेलने को कहूँगा। टीम के हर सदस्य को एक दूसरे के साथ सहयोग बनाकर खेलने को कहूँगा। टीम की कमजोरी को दूर करूँगा और किसी की कमजोरी का मजाक नहीं उड़ाऊंगा। मैं अपनी टीम को देश के लिए खेलने को प्रेरित करूँगा। टीम की हर रोज़ कसरत व प्रैक्टिस करवाऊंगा, जिससे हमारी टीम मजबूत व ताकतवर बने। बच्चों, आपको यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.